नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी लोगों का मेरी यूटूब चेनल में आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ आज मैं आप लोगो को बताने जा रही हो अगर आपको भी सफेद बालों के प्रबिलम है तो इस एक चीज को खाने से जड़ से खतम हो जाएगी आपके सफेद बालों के प्रब्लम बस आप लोगों को इस चीज़ को हर रोस वह जरूर खाना है दोस्तो भाग दोड़ भरी इस लाइफ में प्रदूशन और टेंसन की वज़ों से लोगों के बाल सफेद होने लगते हैं कम उम्र में ही बालों का सफेद होना आम सी बात हो गई है ज़रत तर लोग इस समशा से बचने के लिए महंगे तेल और प्रड़क्त खरीद लेते हैं जिनका असर नहीं दिखता ऐसे मैं आज मैं आप लोगों को एक ऐसा नुस्का बताने जा रही हूं जिस नुस्के को फॉलो करके आप लोग अपने सफेद बालों की प्रॉब्लम से चुटकारा पा सकते हैं हाँ जी मैं बात कर रही हूं मेथी दाना से तयार एक ऐसा नुस्का जो आपकी मदद कर सकता है मेथी दानों से कैसे आप लोग अपने सफेद बालों से चुटकारा पा सकते हैं उसके बारे में जानते हैं सर्दियों में बालों के जड़ने के समश्या बहुत जादा बढ़ जाती है अगर आपके बाल समय से पहरे सफेद और कमजोर हो रहे हैं तो ऐसे मैं आप लोगों को मेथी दाने से बनाया गया जो ये पेस्ट है इसे यूज़ करना होगा जो ये नुस्का है इसे आप लोगोंने एक से डेड़ घंटा अपने बालों पे लगा के रखना है उसके बाद आप लोगों नॉर्मल पानिशे वास करके अपने बालों को धोलेना है अगर आप लोग एक महिने तक लगातर ऐसा करते हैं तो जो आपको सफेद बालों के प्रॉब्लम है वो जड़ से खतम हो जाएगी इसके लावा दोस्तों आप लोग सुभा जब भी उड़ते हैं उड़ते ही आप लोग गुड़ और मेथी को अगर साथ में खाते हैं तो आपके जो सफेद बालों के प्रॉब्लम है वो जल्दी ही दूर हो जाएगी तो दोस्तों ये थी मेरी आज की इंफॉमिशन की कैसे आप लोग सफेद बालों से चुटकारा पा सकते हैं वो भी सिर्फ इस एक चीज़ को खाके तो अगर आप लोगों के भी बाल उमर से पहले सफेद हो रहे हैं तो आप लोग मेथी दानों से बना ये पेस्ट जरूर यूज कीजिएगा इससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा फाइदा होगा और बहुत ही जल्दी आपके बाल जो सफेद हो रहे हैं वो नहीं होंग तो अमीद करते हूं दोस्तों आप लोगों को मेरे द्वारा बताई गई आज की इनफोमिशन काफे ज़्यादा अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो मेक शूर वीडियो को लाइक वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर